अस्सलाम वालेकुम। Lecture 3 CAF 3 CMA का स्टार्ट कर दिया है जी हमने। जो कुछ कल पढ़ा, पढ़ा तो कल ही था, परसों तो ऐसे ही गपशप लगाई थी, समझ आया था? ऐसे थोड़ी बहुत हमने गपशप लगाई थी जो, वैसे ही ज़रा देखें तो किन किन का आज पहला दिन है? माशाअल्लाह। क्यों भाई, क्या था, पैदल आ रहे थे घर से क्या? हाइब्रिड में किस किस का पहला दिन है आज? अच्छा, हाइब्रिड वाले बड़े रेगुलर हैं, काम भी करके आ रहे हैं या फिर बताते नहीं, कोई एक बात तो है। तो अब आप लोगों के पास हैंड आउट्स हैं ये वाले? क्यों नहीं है? एंड पे पड़े हैंड आउट्स? जिस किस जिस जिसके पास नहीं है ये नोट्स, हाथ खड़ा करें, ये, ये हाथ खड़े रखें जब तक हैंड आउट मिल नहीं जाते। एजाज भाई आप चल पड़े, चलें जी, तब तक हम ये देखते हैं। अच्छा वैसे वो मुझे नहीं पता इन्होंने लेक्चर क्यों नहीं अपलोड किया, मैंने कह दिया था इनको कि लेक्चर अपलोड करना है, या कहना भूल गया था तो मतलब आपने पूछा नहीं था। अब तो हो गया है, अब तो जो आए हैं वो तो मुंह उठा के आए हैं ना, अब उनका क्या करेंगे? आज जो हम पढ़ेंगे तो उनको समझ नहीं आएगा। चलें बहरहाल, हमने बात ये की थी कि प्रोडक्ट की कॉस्ट हमने निकालनी होती है ताकि हम सेल प्राइस डिटरमिन कर सकें और फिर इन्वेंट्री वैल्यूएशन। असल में हमारा यहाँ पर एक पर्पज़ ये भी होता है, प्रॉफिट कंप्यूटेशन हम किसी भी लेवल पे जाके कर सकते हैं, कहीं तक भी जा सकते हैं हम, ठीक है। और मैनेजरियल डिसीजन मेकिंग असल में हमने करनी होती है इन सब बातों से। टाइप्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशंस कल हमने देखी थी, ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन बनी बनाई चीज़ें खरीदते हैं और बेच देते हैं, सर्विस ऑर्गेनाइजेशंस सर्विसेज रेंडर करते हैं, और मैन्युफैक्चरिंग ऑर्गेनाइजेशन जो है वो मटीरियल, रॉ मटेरियल खरीद के उसको प्रोसेस करके फैक्ट्री में फिनिश गुड्स तैयार करते हैं और फिर फिनिश गुड्स को बेचते हैं कस्टमर्स को, ठीक है। अच्छा वैसे बाय the way ये बातें नोट्स में भी लिखी हुई थी, किस किस को पता लगा ये बात? किस किस को, किस किस ने ये पढ़ा? ये ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन, मैन्युफैक्चरिंग और सर्विस, बातें वही थी जो की हुई हैं, लेकिन इक्का दुक्का लाइन ऐसी ज़रूर होती है जो बड़े काम की होती है, कहीं काम दे जाती है। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ था कि, अ, सिग्निफिकेंट पार्ट जो इसके अंदर कॉस्ट का है वो परचेज कॉस्ट होती है, यहाँ पे प्रोडक्शन कॉस्ट होती है, यहाँ पे सैलरीज होती हैं जो सर्विसेज दे रहे होते हैं स्टाफ, ठीक है। जैसे ऑडिट फर्म होगी तो उसमें सैलरीज पार्टनर्स की, मैनेजर्स की, थोड़ी बहुत आप लोगों की जो स्टाइपेंड होता है, ठीक है। तो ये क्या है मेन उनका खर्चा, सर्विस ऑर्गेनाइजेशन ऑडिट फर्म है, उसकी सर्विस ऑर्गेनाइजेशन है, उसका मेन खर्चा क्या है, स्टाफ की सैलरीज, ठीक है। तो ये चीज़ें ऐसे छोटी छोटी होती हैं, ये पढ़नी होती है, काम दे जाती हैं, ठीक है। ये तो हमने पहले दिन ही देख लिया था। डिफरेंट कॉस्ट क्लासिफिकेशन में प्रोडक्ट कॉस्ट और पीरियड कॉस्ट मैंने आपको पढ़ाया था, आपने भी पढ़ा या नहीं पढ़ा ये क्वेश्चन है। पढ़ा था? कोई ऐसी चीज़ तो नहीं मिली कि जिससे आपको ये लगा हो कि नहीं जी ये हमें समझ नहीं आ रही?
अच्छा ये तो आप ऑडिट भी नहीं कर सकते ना इस वाले चैप्टर का, ये तो आपका हर चैप्टर में रहेगा, लेकिन अब इस बेसिक्स को छः दिन, सात दिन, आठ दिन, जितने दिन तसल्ली ना हो हम करते हैं, क्योंकि ये सारी सी एम ए में चलनी है। लेकिन जब ये ख़त्म हो जाएगा और कोई सा भी टॉपिक शुरू होगा तो उसके लिए आपने ये लाजमी, क्योंकि देखें बहुत रिस्क पे हैं आप, नोट्स से गोली करा रहा हूँ मैं आपको इस, इस, इस सब्जेक्ट में, तो नोट्स वाली गोली को तसल्ली करने के लिए आपको ऑडिट करना पड़ेगा। जो चैप्टर में आप, लेट से मैं F O H, F O H inventory valuation शुरू करता हूँ बेसिक्स के बाद, तो जब वो चैप्टर खत्म हो ना तो आपने आई के की किताब खोल लेनी है और उसका बिल्कुल पोस्टमार्टम करना है, क्योंकि उसमें कुछ चीज़ें होंगी जो आप मुझे बताएंगे तो मैं कहूँगा ये ज़रूरी हैं या नहीं है या करनी चाहिए, मुझे भी पता लग जाएगा, ठीक है ना। तो ऑडिट चलेगा, लेकिन इस बेसिक्स में तो नहीं हो सकता। तो इस बेसिक्स के अंदर तो ऑडिट यही है कि जो मैं पढ़ा रहा हूँ वो आप रीड कर रहे हैं, आपको समझ आ रही है या नहीं आ रही, ठीक है। तो पढ़ा था, ये पढ़ा था, कोई मसला तो नहीं आया? अब देखो ये जो छोटी सी बात थी, ये मैंने एक सवाल के लिए, एक सवाल में ऐसे ज़बानी लिखवा दी थी। क्या मटेरियल, डायरेक्ट मटेरियल की कॉस्ट अगर पर यूनिट निकालनी है तो मटेरियल प्राइस को मल्टीप्लाई करेंगे material quantity required per unit, ये करके दिखाया था प्रैक्टिकली, यहाँ पे लिखा हुआ भी नजर आ रहा है, ठीक है। और अगर टोटल मटेरियल कॉस्ट निकालनी हो तो मटेरियल कॉस्ट जो पर यूनिट निकली है उसको जितनी प्रोडक्शन आपने करनी है उससे मल्टीप्लाई कर दे। अब सवालों में भी इसी की प्रैक्टिस थी, छोटी छोटी बातें हैं, ये छोटी छोटी चीज़ें ही हैं जो बड़े बड़े सवालों के अंदर आपने बाद में देखनी होती हैं, जो चल रही होती हैं आपकी, ठीक है। अच्छा, प्रोडक्ट कॉस्ट ट्रेडिंग बिजनेस के अंदर पढ़ा दिया था, पीरियड कॉस्ट क्या होती हैं, इनको रीड कर लिया एक दफ़ा, कोई ऐसी चीज़ तो नहीं थी जो आपको समझ ना आ रही हो। ये एक बड़े मज़े का एक ट्री था जो आपने देखा, ठीक है। देखते हैं इसकी तरफ एंड पे जाएंगे, फिलहाल मैं थोड़ी सी प्रैक्टिस आपको उसी की करवाना चाह रहा हूँ जो चीज़ें हमने पढ़ी थी, ठीक है। देखते हैं परसेंटेजेस तो एंड पे ही, ठीक है। तो पहले चलते हैं ज़रा उन क्वेश्चंस की तरफ। बाकी फिक्स वेरिएबल इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो आज उसकी बुनियाद डालेंगे, क्योंकि एक ही दिन में सारा कुछ नहीं कर सकते ना। तो आज मैं आपको फिक्स वेरिएबल, सेमी वेरिएबल ये ग्राफ्स के साथ समझा दूंगा, ठीक है। फिक्स वेरिएबल पर यूनिट में टोटल में उनका जो बिहेवियर है वो सिखा दूंगा। उसके बाद फिर कल इंशाल्लाह हम उसकी तरफ चल पड़ेंगे कि फिक्स वेरिएबल सवालों के अंदर कैसे पहचाननी है। पूरे सीएमए के अंदर ये मसला रहना है, ठीक है। सवालों में कि आपने पहचानना कैसे है, कौन सी कॉस्ट फिक्स्ड है, कौन सी वेरिएबल है। कभी आपको दो वॉल्यूम्स पे देगा तो पहचानने का तरीका डिफरेंट है, कभी सिर्फ नाम से पहचानने की कोशिश करेंगे। तो ये एक डिस्कशन है जिसमें शायद हमारा कल आधा घंटा लगे, ठीक है। फिर हम इकट्ठी वाली कॉस्ट को अलग अलग करना सीखेंगे। तो ये सारी चीज़ें हैं। फिक्स वेरिएबल बहुत इंपॉर्टेंट आज शुरू करेंगे, जो ये कल भी चलेगा, ये आपके सारे सी एम ए भी फिर आपके साथ चलेगा, ठीक है ना। लेकिन फ़िलहाल इसको ज़रा पेंडिंग करते हैं और आते हैं इधर। क्वेश्चन वन मैंने आपको करवा दिया था, टू थ्री और फोर मैंने देखे घर पे तो इतने आसान लगे कि मैंने कहा कि आपको सिर्फ ये काम करवा देना चाहिए। बस एक बार नज़र डाल लें, कितने बच्चों ने ये होमवर्क किया नहीं है?
नहीं किया, हाथ खड़ा करें। नहीं किया वाले। पहले दिन जो आए उन्होंने होमवर्क पहले ही कर लिया है, तो वो हाथ खड़ा करके बताएं तो सही ना, हमने होमवर्क नहीं किया हुआ। हाँ अच्छा चलें, बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर था कल वाला, तो अनफॉर्चुनेटली वो अपलोड नहीं हो सका था, लेकिन हो भी जाता तो आप लोगों ने कौन सा वो लेक्चर लेके आना था, कोई रात को पहुंचा हो, कोई सुबह पहुंचा होगा, पता नहीं पैदल चले हैं घर से, अभी तक पहुंच ही नहीं रहे, तीसरा दिन है क्लास का, अभी आ नहीं पा रहे। आज कुछ जनता पूरी हुई है, तीसरा दिन है, अपना एटीट्यूड आप खुद देख लें। फिर कहते हैं आई कैप पास नहीं करता, मुझसे कसम उठवा लें, आई कैप ये चाहता है कि आप पास हो जाएं, आप नहीं चाहते कि हम पास हों। कोशिश करते हैं वो लोग। पैंतालीस में जो बच्चा पहुंचे उसका पर्चा तीन तीन बार देखते हैं, किसी तरह से कहीं से कोई इसने कोई काम ऐसा, कोई ऐसी हरकत की हो जिससे इसके नंबर मिले, इसको बन जाए इसके नंबर को। आधा नंबर तो वैसे ही छोड़ देते हैं वो। आप लोग समझते हैं नहीं नहीं नहीं, आई कैप ने पचास से हमें अड़तालीस भी किया सर, हमें, मुझे, मुझे, मेरे साथ दुश्मनी थी आई कैप। सेकंड थर्ड क्वेश्चन, कितने बच्चों ने अटेम्प्ट किया है? ओके, सही था। इतना आसान सवाल मुश्किल हो सकता है क्या? फोर में ऐसे चार अलग अलग चीज़ें थी, देख लें इसको भी। पांचवा सवाल मेरा दिल है हम करेंगे इंशाल्लाह, क्योंकि वो एक बुनियादी बेसिक्स, बेसिक कैलकुलेशन सिखाने वाला सवाल है। कोई टॉपिक नहीं कर रहे हम, हाँ, लेकिन बार बार कुछ चीज़ें इस्तेमाल होनी है, उसकी बुनियाद बना रहे हैं हम, ठीक है ना जी। इसमें से किसी की कोई गलती आई हो हाथ खड़ा करें। इन चार सवालों में कोई गलती आई हो तो हाथ खड़ा करें। कोई गलती नहीं आई।
सर वो थर्ड वाले में जो था ना कि
क्या था ना, ना क्या था ना, हैं?
से लेकर ये वो shipment of goods from factory.
Yes, question तो करो ना, मैं आंसर दूं ताकि। थर्ड में भाई कह रहे हैं आपने इसके बारे में थोड़ी सी इसके ऊपर टॉर्च डालें। भाई दो चीज़ें होती हैं, दो चीज़ें, दो चीज़ें, कैरेज या ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट जो है ये दो तरह की होती है, इंट्रो में आपको पढ़ाई जाती है, मैं फिर पढ़ा रहा हूँ। कैरेज इनवर्ड और कैरेज, कैरेज इनवर्ड का मतलब क्या है? मिसाल के तौर पे आप ट्रेडिंग बिजनेस हैं, आपकी बुक शॉप है, आपने ये मार्कर खरीदे उर्दू बाजार से, मिसाल के तौर पे हज़ार रुपए के, और ये मार्कर बाइकिया करवाए वहां से सौ रुपये उसने ले लिया, आपको ये मार्कर कितने में पड़े? ग्यारह सौ में। ये आप बचपन में पढ़ के आए हैं कि आपने purchase price plus directly attributable cost add करनी होती है। तो कैरेज इनवर्ड क्या है? परचेज की कॉस्ट का पार्ट बनने वाली कॉस्ट। यूं समझ लें कि ये परचेज का पार्ट यानी कि इन्वेंट्री की कॉस्ट का पार्ट बनता है, यानी कॉस्ट ऑफ सेल का हिस्सा बनेगा, ठीक है। जबकि कैरेज आउटवर्ड क्या होता है? आप होम डिलीवरी की सर्विसेज भी देते हैं। कोई बंदा फोन करे, भाई एक मार्कर भिजवा दें, मुझे एकदम क्लास पढ़ाते पढ़ाते मार्कर की जरूरत पड़ी, मैंने फ़ोन किया, भाई ज़रा मार्कर भिजवा दो, आपने कहा सर अभी राइडर आ रहा है। अब वो राइडर जो बाइक के अंदर पेट्रोल डालता है तो वो भी तो आपका खर्चा है। वो क्या है? वो आपने मार्कर कस्टमर तक पहुंचाने के लिए खर्चा किया, इसको कहते हैं carriage outward. This is a selling expense, this is a अब सेलिंग एडमिन एक्सपेंसेस जो होते हैं ये जीपी के बाद आते हैं। इतनी कोई इंट्रो तो पढ़ी हुई नहीं है, मैंने भी इतनी पढ़ी हुई है, ठीक है, कि आपकी सेल में से कॉस्ट ऑफ सेल माइनस करते हैं, जीपी आ जाता है, उसके बाद ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस माइनस होते हैं। ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस मतलब क्या है? सेलिंग एक्सपेंसेस, एडमिन एक्सपेंसेस, ये ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस, ठीक है। तो अब उसने हमसे क्या कहा था? उसने कहा था प्रोडक्शन की कॉस्ट निकालो, और यहां पे लिखा हुआ है आठ लाख पचहत्तर हजार रुपए राइडर्स के पेट्रोल शेट्रोल के लिए दिए हैं on shipment of shoes from factory to outlets located throughout the city, ठीक है। तो ये तो आपने बेचने के लिए आउट, अपने आउटलेट्स से भेजा या किसी और को बेचे तो उनको आप डिलीवरी सर्विसेज देते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, तो ये क्या है आपका सेलिंग एक्सपेंस। अब उसने क्या हमसे कहा था, वापस यहां पर आना पड़ा आपको, कहां पर, कहां पर, ये उसने आपसे क्या पूछा, टोटल कॉस्ट पूछी थी, भज गया ये। उसने आपसे क्या पूछा, टोटल कॉस्ट नहीं, उसने प्रोडक्शन कॉस्ट से प्रोडक्ट कॉस्ट पूछी है। तो प्रोडक्ट कॉस्ट के अंदर सेलिंग, डिस्ट्रीब्यूशन, एडमिन और फाइनेंस कॉस्ट नहीं आते। तो ये जो कैरेज था ये क्या था, सेलिंग एक्सपेंस है, ठीक है। अगर वो टोटल कॉस्ट कहता तो फिर आप ये भी ले लेते। ये कहा था आपको कि ध्यान रखना है, बात छोटी सी थी लेकिन देखो सवाल के अंदर आपकी गलती है या नहीं है, सिर्फ इसकी बेस पर। ओके जी, पहला दूसरा, पहला तो मैंने कराया था, दूसरा तीसरा चौथा सवाल, कोई सवाल, सवाल में कोई सवाल, सवाल में कोई सवाल नहीं है, तो फिर पांचवा सवाल मैं खुद कराऊंगा आपको। शुरू करें जी काम। ये अच्छा सवाल है, पिछले अच्छे नहीं थे क्या सर? चलो जी, निके निके सवाल हैं, शुरू करते हैं इनको। ये मार्कर्स ये अभी देखें, ये भी अभी रखे हैं इन्होंने, नहीं ये चल रहे थे मेरे ख्याल में पिछली क्लास में ना, तो मैंने इसलिए कहे थे कि ये देखें। यस, अच्छा जी, चलें शुरू करते हैं काम। रिक्वायरमेंट पहले पढ़नी है, अब ज़िंदगी में एक रूटीन बना लें आप, पहले रिक्वायरमेंट पढ़नी है, फिर दो सवाल पढ़ना है, फिर सोल्यूशन करना है। अभी तो बेसिक्स में चल रहे हैं, लेकिन ये बात बार बार करूँगा और आइंदा से प्रैक्टिस भी, ठीक है। आपने अपनी प्रैक्टिस यही रखनी है, सबसे पहले सवाल की रिक्वायरमेंट पढ़नी है, फिर सवाल को दो दफ़ा पढ़ना है, फिर जसारत करनी है उसको सॉल्व करने की। Got it? A company produced, sorry requirement, ये मुझे भी याद कराना है। Calculate direct material cost per suit and in total. A company produced 5000 suits during the period. Each suit required 3 meter cloth which is purchased from supplier at a cost of 1500 per meter. अब मटेरियल कॉस्ट चाहिए पर सूट की, पर मीटर की नहीं, पर मीटर की तो कॉस्ट उसने बताई हुई है कितनी, पंद्रह सौ रुपये पर मीटर। उसने क्या कहा है, पर सूट कॉस्ट निकालो। तो वेरी सिंपल, क्वेश्चन नंबर है फाइव, ठीक है जी। नोट्स का पेज नंबर कौन सा है आपका? चलो पेज टेन, ज़रा रेफरेंस रहेगा आपको जी। तो वन है, वन क्या कहा है जी उन्होंने, मटेरियल, डायरेक्ट मटेरियल की कॉस्ट निकालें पर सूट, ठीक है। तो direct material cost per unit कह सकते हैं, मैं पर सूट ही लिख देता हूं चलो, क्योंकि हमारा यूनिट क्या है, अगर हम एक टेलर हैं तो हमारा एक यूनिट ऑफ मेजरमेंट क्या है, एक सूट। अगर हम एसी बना रहे हैं तो हमारा एक यूनिट ऑफ मेजरमेंट, एक यूनिट क्या होगा, एक एसी। अगर हम मार्कर्स बना रहे हैं तो एक मार्कर, ठीक है। तो फिलहाल तो ये direct material cost per unit ही है बेसिकली, पर सूट, ठीक है। तो डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट पर सूट निकालने के लिए, अच्छा अंग्रेजी मैंने कल लिख दी थी, आज सिर्फ ज़बानी बोलूंगा, ठीक है, कि लिखूं पहले अंग्रेजी। क्या करोगे आप, कहोगे cloth required per suit into rate of cloth per metre. ये एक सूट की, एक सूट की कॉस्ट सिंपल, एक सूट पे कितने मीटर कपड़ा लगता है? सर अंग्रेजी बोलते हैं ना, समझ ही नहीं आती हमें, सादा सी बात है। और एक सूट पे कितना कपड़ा लगता है? तीन मीटर, और एक मीटर कितने का आता है? तो ये तो जबानी निकल सकती है एक चीज़, अंग्रेजी लिखो, इक्वेशन बनाओ, आप परेशान हो जाते हैं। पैंतालीस सौ रुपये का भाई एक सूट पे कपड़ा लगना है, यानी कि कपड़े की कॉस्ट एक सूट में कितनी बनती है? तो यहाँ पे हम लिखेंगे थ्री मीटर्स पर सूट। ये क्या है जी, एक सूट पर कितने मीटर कपड़ा लगा, और एक मीटर कपड़े का रुपीस पंद्रह सौ पर मीटर। ये पर्चे में नहीं लिखा करेंगे हम, ये तो बस शुरू शुरू में लिख रहे हैं। पर्चे में तो हमने सिर्फ यूं लिखना है, जब ये सोल्यूशन ये, ये मांगेगा ना, ये मीटर है, हाँ हाँ, ये रुपीज है, हाँ हाँ, हमें से क्या उसे पता है, उसको भी नजर आ रहा है, ठीक है, लेकिन अभी नहीं, अभी नहीं, तो इब्तदाई इश्क है ना, ठीक है जी। कितनी है जी कॉस्ट पर सूट? रुपीज फोर्टी फाइव हंड्रेड, ये पर सूट है, ठीक है। लिख जाओ तो वहां भी लिख सकते हो, रुपीज पैंतालीस सौ पर सूट, रुपीज पैंतालीस सौ पर सूट। उन्होंने कहा जी डायरेक्ट मटेरियल, डायरेक्ट मटेरियल लिखा हुआ है ना लफ्ज, डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट आप टोटल में भी निकालो, तो total material cost, total direct material की कॉस्ट, ये कैसे निकालोगे आप?
एक सूट पर पैंतालीस सौ का कपड़ा लगा है और टोटल हमने पाँच हज़ार सूटें बनाई हैं, ठीक है, ओके। तो rupees forty five hundred पर सूट इंटू फाइव थाउजेंड सूट्स जी, रुपीज ट्वेंटी टू थाउजेंड फाइव, यही है ना? अच्छा, दो लाख पच्चीस हजार बना ना फिर जी। मुझे वो फिगर वो, वो नहीं, मुझे बता दो कि क्या आंसर क्या है। बाईस इशारिया पाँच मिलियन है, हाँ मैं लिख लेता हूँ, ठीक है, चलो ऐसे ही लिख देता हूँ जैसे आपने कहा, rupees twenty two point five million, ठीक है जी। इसका मतलब होता है बाईस पाँच सौ और आगे तीन सिफरें, फिर ये बनता है बाईस, ये भी बता देता हूँ, कोई मसला नहीं, आपको कोई क्वेश्चन हो मैं आंसर कर दूँ, कोई मसला नहीं, परेशान नहीं होना आपने। ये, ये बाईस इशारिया पाँच मिलियन इसे कहते हैं, ठीक है बेटा। चलो हाँ जी, मुश्किल आसान, आसान सा काम है, आगे बढ़ो, थोड़ी सी इसकी मज़ीद प्रैक्टिस करते हैं ताकि फिर थोड़ा सा चौथे सवाल पे जाके थोड़ा फिर सवाल और बिगड़ना शुरू होंगे। दूसरा, एक unit of product, each unit of product uses पाँच केजीज ऑफ मटीरियल एक्स। हमारा जो एक यूनिट है उस पर कितने किलो मटीरियल लगता है, जो कि हम सप्लायर से खरीदते हैं एट अ कॉस्ट ऑफ सत्तर रुपये पर किलो, और इस पीरियड में हमने तीन हज़ार यूनिट्स बनाए हैं, सेम रिक्वायरमेंट है, ठीक है। थोड़ी प्रैक्टिस, ये अब सवाल करते हुए ना ये स्पीडो स्पीड करने वाला काम हुआ करेगा उस वक्त, फिर ये नहीं सोचेंगे आप, इसीलिए यहीं से बुनियाद डाली जा रही है, ठीक है। तो सेकंड जी, direct material cost per unit, जी बेटा एक यूनिट पर कितना मटेरियल लगता है? पांच, अच्छा फाइव केजीज पर यूनिट, बस ठीक है, फाइव केजीज, चलो लिख देता हूँ यार एक दफ़ा और, एक दो दफ़ा और लिख दूँ, फाइव केजीज पर यूनिट, और एक केजी कितने का मिलता है हमें? सत्तर रुपये पर यूनिट पर केजी। हमें एक किलो मटेरियल का मिलता है सत्तर रुपये का, और एक यूनिट पर पाँच किलो लग जाते हैं, तो पैंतीस सौ रुपये का मटेरियल लगेगा। अच्छा चलो एक गल है, तीन सौ पचास पर यूनिट, एक किलो सत्तर का मिल रहा है, लेकिन हमारे यूनिट पर मटेरियल पाँच किलो लगता है, तो फिर साढ़े तीन सौ रुपये का मटेरियल हमारा लग गया। तो ये क्या है? डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट। ये क्या है? ये एक मटेरियल की कॉस्ट है? नहीं, ये मटेरियल की क्वांटिटी है, और वो भी एक यूनिट पर कितनी लगनी है। और ये क्या है? ये रेट किसका है? एक केजी ऑफ मटेरियल का। कॉस्ट ये नहीं थी, कॉस्ट ना ये थी, कॉस्ट ना ये, तो पर केजी की कॉस्ट जरूर थी, लेकिन हमें डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट एक यूनिट की कितनी पड़ रही है? एक यूनिट की तीन सौ पचास रुपये, ठीक है। टोटल भी कहा है उसने, तो टोटल डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट जो है वो एक यूनिट की अगर 350 है पर यूनिट, और हमने यूनिट्स बनाए हैं, कितना आसान है यार ये टॉपिक, ये पेपर पूरा। नहीं सचमुच आसान है, पता नहीं आपको क्यों मुश्किल लगता है जी। हाँ, दस लाख पचास हजार, चलो पूरा ही लिख दो आप, one point zero five million. Sir ऊपर वाला भी पूरा लिखते हैं फिर। अच्छा जी, ये लो रुपीस, ठीक है जी। आगे बढ़े, तीसरा भी आसान, बस ये थोड़ी सी प्रैक्टिस थी। लीटर, मीटर, केजी, डिफरेंट यूनिट ऑफ मेजरमेंट आ सकते हैं, ठीक है। आपकी प्रोडक्ट बनाने के लिए आप मतलब, अ, मीटर में आप कपड़ा बना रहे हैं तो मीटर आपका यूनिट ऑफ मेजरमेंट आ रहा था, आप कोई और चीज़ बना रहे हैं केजीज आ रहा है, मिसाल पेंट बना रहे हैं आप तो आप केमिकल मंगवाते हैं, लीटर्स में मंगवा रहे हैं, तो कोई भी यूनिट ऑफ मेजरमेंट हो सकता है। ये उसी की प्रैक्टिस थी थोड़ी सी। तो आ company manufactures product alpha which consumes तीन litre of chemical Z. Each litre of chemical Z has a price of नब्बे पर लीटर। तो यार same question copy paste sir आपने किया हुआ है, मैं मीटर लीटर आगे पीछे करते जा रहे हैं, हमें परेशान किया हुआ है आपने। हाँ किया हुआ है तो जी। आ, क्या मांगा, क्या रिक्वायरमेंट? ओ यार एक तो आप मुझसे रिक्वायरमेंट नहीं पहले पढ़ा रहे, ऐसे नहीं करना आप लोगों ने आइंदा, ठीक है ना। तो रिक्वायरमेंट क्या है? Direct material cost per unit और इन टोटल। तो direct material cost per unit निकालनी है, तो एक यूनिट पर कितना मटेरियल लग रहा है? तीन लीटर्स। एक यूनिट ऑफ अल्फा तीन लीटर ऑफ केमिकल जी इस्तेमाल कर रहा है, ऐसा ही है। तो एक यूनिट पर कितना केमिकल जी लगा? तो तीन लीटर्स, थ्री लीटर्स पर अल्फा लिख दें, पर यूनिट लिख दें। और ये अब देखो, ये अल्फा की, ये तीन लीटर जी के चाहिए जो एक अल्फा पे लगते हैं, और जी का एक लीटर कितने का आता है? ये कॉस्ट निकालने का तरीका है ना, ठीक है जी। तेजी नहीं करनी हमने, हमें बहुत टाइम है, एक सौ दस लेक्चर्स, हम आराम से आराम से सारी चीजें पढ़ेंगे, ठीक है ना। तेजी नहीं करनी आपने कहीं पे भी, आराम आराम से जी। नब्बे सवारी नब्बे ना नब्बे स्पीड एक सौ नब्बे रुपीज नाइन्टी पर लिखा रुपीज टू सेवेंटी पर यूनिट, यानी कि आपका जो मटेरियल जी है ना, केमिकल जी, वो एक अल्फा पे दो सौ सत्तर रुपये का लगता है। केमिकल जी का तो एक लीटर सत-, नब्बे रुपए का आता है, लेकिन एक अल्फा के ऊपर दो सौ सत्तर रुपए का केमिकल जी लग जाता है, ठीक है। अब इस पीरियड में आपने टोटल कितने अल्फे बनाए हैं? पांच हजार अल्फे बनाए हैं, तो फिर टोटल डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट कितनी बन गई? और सर जी बस कर दो हूँ रिपीट टेलीकास्ट है ना? ऐसे कैसे, ऐसे कैसे, इतनी जल्दी जान नहीं जुड़ने वाली। कॉन्सेप्ट का रोना निकल जाए तब आपने छोड़ना है उसको जी। इनटू कितने यूनिट्स? पाँच हजार यूनिट्स, रुपीस तेरह लाख पचास हजार। चलो अब नवा भी कुछ कर लीजिए, आ जाओ। वैसे इतना भी नवा नहीं है लेकिन बहरहाल कुछ तो नवा है। ले आओ भाई इधर, सही है, नींद तो नहीं आ रही? अच्छा, a company produces product beta. अच्छा कभी माफ भी कर देता है बंदा, नहीं नहीं बिल्कुल नहीं करना इस पर, खुद को माफ नहीं करना, मुझे कर दिया करो। Calculate direct cost per unit and total. असल में वो सेम चल रही थी ना, मैंने इसलिए कहा यार चलो, लेकिन नहीं आप नहीं माफ़ी देते। अच्छा, अ कंपनी प्रोड्यूसेस, वही मटेरियल कॉस्ट चाहिए, पर यूनिट भी चाहिए और टोटल जितने आपने इस पीरियड के अंदर प्रोडक्शन किया उसकी भी चाहिए कॉस्ट। ये दोनों तरह से आपको गिवन भी हो सकती है, रिक्वायर्ड भी हो सकती है। आपको डेटा सारा गिवन हो पर यूनिट का और रिक्वायरमेंट टोटल की हो, कोई मसला नहीं, पर यूनिट से सवाल कर लेंगे और एंड पे टोटल की जैसे हम कर रहे हैं। यूँ भी हो सकता है कि आपको सारा डेटा टोटल का दे दे और आप टोटल निकालें और रिक्वायरमेंट में लिखा हो पर यूनिट, तो एंड पे पर यूनिट करने में क्या मसला है, डिवाइड बाय यूनिट्स कर देंगे। तो रिक्वायरमेंट इसलिए भी पढ़नी ज़रूरी है, ठीक है। अच्छा खैर चलें। A company produces product beta which consumes सौ gums, gums, oh my God, सौ ग्राम्स ऑफ मटीरियल है। अब अल्लाह करे उसने आगे जो रेट दिया हो ना वो भी ग्राम्स में ही दे दिया हो, फिर तो ज़िंदगी आसान है। एक यूनिट बीटा पर सौ ग्राम लगते हैं। प्राइस ऑफ मटेरियल ए जो लगता है सौ ग्राम इज रुपीज ओ थ्री थाउजेंड। अब या तो किलोग्राम वाले रेट को पर ग्राम में कन्वर्ट करें या ग्राम्स को किलोग्राम में ले जाएं। बस एक असूल रखना है जो पक्का रखना है। अब आज हो गया डिसाइड तो एंड तक रखना है। तो वो क्या करना है हमने, हमने इस यूनिट ऑफ मेजरमेंट को, ये जो स्मॉलर यूनिट ऑफ मेजरमेंट है इसको लार्ज में अगर कन्वर्ट करना है, एक, एक याद रखेंगे ना तो ह-, हर रोज़ नया काम नहीं करना, ये छोटी छोटी बातें हैं और कुछ भी नहीं है। बस यही हमारी अप्रोच होनी है कि जो काम ज़िंदगी में एक बार एक तरीके से कर लिया ना, बस हमने उसी को उसी तरीके से करना है, उससे ज़रा फ़ायदा हो जाता है, थोड़ी सिमेट्री आ जाती है, ठीक है ना। तो अगर सौ ग्राम्स को मैं कन्वर्ट करना चाहूँ किलोग्राम्स में, तो मैं इन सौ ग्राम्स को डिवाइड करूँगा एक किलो में जितने ग्राम्स होते हैं उससे।
अच्छा, अब ये मोटे मोटे दो चार चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, कोई इतना बड़ा मसला नहीं है कि एक किलो में हज़ार ग्राम होते हैं, एक लीटर में हज़ार मिलीलीटर होते हैं। मैं पता ही है आपको, हाफ लीटर ये तो पता ही है ना, हाँ half litre, half half litre पीते हैं ना बोतल, है जी। तो एक लीटर में पाँच सौ मिलीलीटर, सॉरी एक लीटर में हज़ार, मैं हाफ लीटर की तरफ चला गया था ना, दिमाग के अंदर हाफ लीटर चल रहा था, ठीक है। और इसी तरह से सेंटीमीटर होते हैं, चलो ये थोड़ा सा याद करना पड़ता है, सौ सेंटीमीटर एक मीटर में होते हैं, ठीक है। और एक घंटे में साठ मिनट होते हैं। ये मोटी मोटी दो चार बातें पता हों, बाकी कोई मसला नहीं है। एक मन कितने किलो होते हैं, एक टन में कितने किलो होते हैं, ये अगर आपको नहीं भी पता तो मसला नहीं है, अगर ऐसी कोई बात होगी भी तो वो खुद बता देगा। लेकिन ये मोटी मोटी दो चार चीज़ें जो आम तौर पे आपके सामने हर वक्त आ रही होती हैं, इनका तो कम अज़ कम आपको पता होना चाहिए। अब आप ये एक्सपेक्ट करें आई कैप से कि वो बताए एक घंटे में साठ मिनट होते हैं, मुनासिब नहीं लगता, इतना तो आपको पता होना चाहिए ना, ठीक है। तो अगर आपको कभी ऐसे मामले से आपकी मदभीड़ हो जाए कि आपको स्मॉल यूनिट ऑफ मेजरमेंट को कन्वर्ट करना पड़ रहा हो लार्ज यूनिट ऑफ मेजरमेंट में, तो उसका तरीका वारदात क्या है, ग्राम्स हैं, तो जो ग्राम्स सवाल के अंदर गिवन है आप उनको अगर थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर देंगे, वही डिवाइड ही कर रहा हूँ, तो आपका ये किलोग्राम्स बन जाएगा, ठीक है जी। या आपने क्या किया जी, ग्राम्स को किलोग्राम्स में कन्वर्ट किया। ग्राम्स ज़रा नीचे आना, आप भी आ जाओ, ठीक है जी। ऐसे ही एम एल सवाल में दे दिया उसने कि जी इतने एम एल एक यूनिट पर लगते हैं और रेट दे दे लीटर्स में। अब हम क्या करेंगे, अपनी रिक्वायरमेंट को जो एक यूनिट पर चाहिए उसको हम लीटर्स में कन्वर्ट कर लेंगे और फिर रेट, रेट को नहीं छेड़ना, हम रेट को नहीं छेड़ेंगे, अपनी क्वांटिटी को छेड़ा करेंगे, ठीक है ना। ये उसूल आज हमने बना लिया है, हम रेट को नहीं छेड़ेंगे, क्वांटिटी को छेड़ लिया करेंगे, ठीक है। अगर मिली लीटर है उसको आपने लीटर में कन्वर्ट करना है तो एक लीटर में हज़ार मिली लीटर होते हैं, तो जो मिली लीटर सवाल के अंदर गिवन होंगे उसको डिवाइड कर देंगे आप हज़ार से, तो ये क्या बन जाएगा आपके लीटर्स, ठीक है। ऐसे ही मीटर भी, सेंटीमीटर्स और मीटर्स का मसला भी हो सकता है, ठीक है। आपको सवाल में वो कह दे कि मुझे एक सूट के ऊपर मेरा जो है वो इतने सेंटीमीटर कपड़ा लगता है और रेट बता दे मीटर में, तो अब क्या करें, लाइक विद लाइक मल्टीप्लाई क्या हो सकता है, या तो आपका रेट भी सेंटीमीटर में हो तो सेंटीमीटर से मल्टीप्लाई करें, या आपकी क्वांटिटी मीटर में बदल जाए और आप मीटर से मल्टीप्लाई करें तो रेट को पर, पर मीटर जो रेट है, ठीक है ना। अगर आपको सवाल में वो कहता है कितने सेंटीमीटर है, अब सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करना है तो जो सेंटीमीटर गिवन हो उसको सौ से मल्टी, ये बस ये दो तीन चीज़ें हैं बस, एक मिनट वाला, ये चार जहन में रख लो। मुझे तो यही नज़र आए हैं आज तक जितने सीएमए के सवाल किए, अगर करने भी पड़े हैं तो, बल्कि इसमें भी शायद मिनट्स वाला ज़्यादा इस्तेमाल हुआ है, या कभी हो भी जाए तो ये एम एल और ग्राम्स वाला, सेंटीमीटर वाला भी मैंने कभी इस्तेमाल होते देखा नहीं। तो तीन चार बस पता होने चाहिए आप, इसके अलावा कोई होगा तो वो खुद बता देगा कि एक टन में इतने मन होते हैं या एक टन में इतने किलो होते हैं, ठीक है, ऐसी कोई बात होगी तो वो बता देगा। ओके, अच्छा जी, तो ये क्या बन जाएगा जी, मीटर, ठीक है। उसके बाद अच्छा चलो नेक्स्ट है जी मिनट्स। ये एक मशहूर काम आपको अक्सर करना पड़ेगा, ख़ासकर जब आप लेबर की कॉस्ट निकाल रहे हुआ करेंगे। मैंने तो सारी प्रैक्टिस यहाँ मटीरियल की रखी है ना बेसिक वाली, लेकिन लेबर में तो ऐसे ही हो सकता है, एक के एक यूनिट बनाने पर आपके ढाई घंटे लगते हैं लेबर के, और लेबर का एक घंटा जो है वो सौ रुपये के हिसाब से पे करते हैं, तो एक यूनिट पर ढाई इंटू सौ, ढाई सौ रुपये लग गए। तो उसी तरह से जैसे मटीरियल कॉस्ट निकल रही है ना, लेबर की भी ऐसे ही निकलनी है। तो प्रैक्टिस सिर्फ एक ही रख के कर रहे हैं, बाकी जो मर्जी होता रहेगा फिर वैसे ही चलना है, ठीक है। तो मिनट्स जितने भी गिवन होंगे सवाल में कि जी मुझे जी मेरा एक यूनिट बनाने में दो मिनट लगते हैं, तो घंटों में कन्वर्ट करना है तो इसको डिवाइड कर दोगे सिक्सटी से, तो वो पॉइंट ज़ीरो समथिंग जितने भी आ जाएगा वो आवर्स होंगे फिर, ठीक है। तो रेट पर आवर गिवन होगा, उससे मल्टीप्लाई कर देंगे, तो यहाँ से हम क्या निकाल लेंगे जी, आवर्स, ठीक है जी, मीटर्स, केजीज। ओके डन, सही है। तो ये हमने क्या किया जी, स्मॉल यूनिट ऑफ मेजरमेंट को लार्ज में कन्वर्ट कर लिया, ठीक है, क्वांटिटी को चेंज कर लिया। ऐसे ही मिसाल के तौर पे सवाल के अंदर रेट दे देता वो पर ग्राम, और सवाल में केजी दे दे, तो हमने फिर क्वांटिटी को ही छेड़ना है, उलट चल पड़ेंगे, ठीक है, उलट कर लेंगे, कोई मसला नहीं है, मल्टीप्लाई कर देंगे उसको, तो हम अपनी क्वांटिटी को ग्राम्स में कन्वर्ट कर लेंगे, ठीक है ना। ओके डन, चलें। अच्छा अब आए सवाल की तरफ, सवाल भी कर लें। ये किसी ने नोट करना है तो ज़रा छेती छेती कर लें, बाकी वाली बात ज़िंदगी रही तो इंशाल्लाह मैं एक दो दफ़ा यहीं से आपको दिखाऊंगा, कम अज़ कम दो से तीन दफ़ा, जब आप सीएमए कर रहे होंगे, वो किसी अगले टॉपिक में चल रहे होंगे, तो मैं आपको ये बेसिक्स वाला चैप्टर ओपन करके ये ज़रूर दिखाऊंगा और आपको कहूँगा याद है, ये मैं कहूँ, ये मेरा मशहूर डायलॉग होगा आगे चल के बेसिक्स में। बेसिक्स की हर बात जब आया करेगी मैं क्या कहूँगा याद है, आप कहोगे नहीं, तो मैं इसीलिए ये लिख लेता हूँ बातें, बवक्त ज़रूरत सनद रहे और काम आए, मैं दिखाऊंगा ये आके आप, ठीक है, ओके। और इतनी बार ये बात कहूँगा कि फिर आपको याद हो ही जाएगा इंशाल्लाह। जी देखें, अब मसला सामने आ गया आपके कि आपका एक यूनिट जो है बीटा का वो 100 ग्राम मटेरियल ए का कंज्यूम करता है, यानी 100 ग्राम उस पर लगता है, और मटेरियल ए जो है वो तीन हज़ार रुपये पर किलो रेट गिवन है, और हमने दस हज़ार यूनिट्स प्रोड्यूस किए हैं और रिक्वायरमेंट जो है वो डायरेक्ट मटेरियल की कॉस्ट पर यूनिट निकालनी है और टोटल में भी इसको निकालना है। तो काम तो वही करना है, बस सिर्फ एक छोटा सा काम बीच में आ गया था। तो नंबर फोर जी, direct material cost per unit of beta, पर बीटा सकते हैं हम, अब बड़े हो गए हैं थोड़े से और, अब पर यूनिट ही ठीक है फिलहाल, ठीक है जी। तो मटेरियल कॉस्ट चाहिए हमें पर यूनिट। अब इधर देखो, एक यूनिट ऑफ बीटा कितने, कितना मटेरियल कंज्यूम कर रहा है, सौ ग्राम। इधर देखो, ये थ्री लीटर्स पर यूनिट था ना, यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा, हंड्रेड ग्राम्स है ना, hundred grams divided by one thousand करेंगे तो आंसर क्या आता है, पॉइंट वन के जी आ गया। ये पर्चे में आंसर नहीं लिखना, पर्चे में बस यही काम करना है डायरेक्ट, आगे बस रेट लगा देना है, लेकिन अभी चलो पहला देना है, ठीक है। तो हंड्रेड ग्राम्स को डिवाइड किया ना जब आपने थाउजेंड से, तो अब क्या आंसर आ गया इसका, पॉइंट वन के जी। ये अब पॉइंट वन के जी लगेगा एक यूनिट पर, और रेट जो उसका गिवन है वो भी किस में गिवन है, पर के जी में, तो इंटू रुपीज थ्री थाउजेंड पर के जी। अब कर दोगे थ्री थाउजेंड पर के जी। अब देखो ना, इतने किलो लगा और पर किलो इतना रेट, इतने किलो एक यूनिट पर लगेगा, ये इतने किलो नहीं लगना, ये ग्राम्स था, तो कितने किलो लगा कन्वर्ट कर लिया। अब और सही है, बोरिंग बोरिंग तो नहीं हो रहे, ओके, नहीं तो फिर मैं फिक्स वेरिएबल की तरफ चला जाता हूँ फौरन ही। जी रुपीज थ्री हंड्रेड, अब ये पर यूनिट आ गया, पर यूनिट पर बीटा, ठीक है। और टोटल किसी भी चीज़ को हल्का नहीं लेना आपने बेसिक्स के अंदर, वैसे तो किसी भी चीज़ को हल्का नहीं लेना, सारा कुछ ही इंपॉर्टेंट होता है, लेकिन ये बस चीज़ें छोटी छोटी आपको अंदाज़ा होने लग जाएगा जैसे जैसे आपका चैप्टर वन ही शुरू होगा, बार बार ये चीज़ें आ रही होंगी, हर सवाल में ये चीज़ें होंगी। जितना इनमें कंफर्टेबल हैं उतना आप सी एम ए में कंफर्टेबल हैं। जी एक यूनिट पर कितने रुपए का मटेरियल लगा है और टोटल आपने कितने बीटे बनाए हैं, बीटे, हाँ दस हज़ार बीटे आपने बनाए हैं, ठीक है। तो इंटू टेन थाउजेंड यूनिट्स कितना जी, भाई कह रहे हैं थ्री हंड्रेड, अब आगे कह दो थाउजेंड कहना चाह रहा था, गलत होता वो, तो तीन लाख बनता है थ्री हंड्रेड थाउजेंड। हाँ जी, अच्छा आप बताएं जी, ये मैंने चार सवाल हल किए हैं, आपका होमवर्क था, ये चारों किसके सही थे? गुड, थोड़े हालात सामने हो। अच्छा, पहले तीन कितनों के सही थे? पहले तीन किसके पहले तीन में भी गलती थी? गलती पूछूंगा मैं अपनी नॉलेज के लिए। हाँ, क्या गलती थी?
और नहीं बेटा, ये पार्ट थ्री की बात कर रहा हूँ, ये सही थे? अच्छा, फोर कितने बच्चों का सही नहीं था? यही कन्वर्जन का मसला था, सौ से मल्टीप्लाई कर दिया, अन्य वाई है सौ ग्राम इंटू तीस हजार, सुभान अल्लाह। अच्छा हाँ जी, हाइब्रिड में किस किस का ये फोर्थ गलत था? चलें माशाल्लाह सही है, गलती समझ आ गई अब। चलो फिफ्थ, फिफ्थ, फिफ्थ जल्दी करो, जल्दी करो। A company, अब फटाफट, a company manufactures a product gamma, each unit requires 20 minutes of labor. लो जी लेबर ते गल आ गई जी। एंड वर्कर्स आर पेड, ओ ठीक है, एक यूनिट पर 20 मिनट लगते हैं और एक घंटे की पेमेंट है जो गिवन है। तो अब इस 20 मिनट को हमें आवर्स में कन्वर्ट, 20 डिवाइड बाय 60, सिंपल। और रिक्वायरमेंट वही है, direct labour cost per unit और इन टोटल। अब जरा छेती छेती करें, यह देखें जी, नंबर 5 डायरेक्ट लेबर कॉस्ट आ गई अब, डीएल कॉस्ट जी। तो कितने मिनट्स हैं जी, डिवाइडेड बाय 20 मिनट्स ही आपको पता है, डिवाइडेड बाय 60। जो भी आंसर आपके कैलकुलेटर पे आना है वो आवर्स हैं, ठीक है ना। कितना, 0.333 आवर्स, बस ठीक है, पता लग गया इतने।
Zero point
चलो अच्छा लिख दो जी, कितना,
zero point
0.3333, चार दफा कर लो, आवर्स पर यूनिट लगते हैं, ठीक है। और एक आवर के कितने पे करते हैं आप उनको, पर लेबर आवर, पर आवर, पर लेबर आवर, ठीक है। तो रुपीज
thirty
थ्री थ्री पर यूनिट आपकी लेबर कॉस्ट लग रही, ठीक है। Total labour cost, total direct labour cost कितनी बन गई जी, एक यूनिट पर लगी तैंतीस इशारिया तीन तीन रुपए पर यूनिट, और आपने इस पीरियड में कितने यूनिट बनाए, 5000 यूनिट्स आपने टोटल बनाए, तो टोटल डायरेक्ट लेबर कॉस्ट आपकी लग गई 165,
one six five one six six five
अच्छा 166500, ऐसा ही है। चलो जी, हाथ सीधा हो गया थोड़ा सा। देख लो भाई, इस सवाल को भी देख ही लो आप। A company manufactures a product zeta, आपको क्या लगता है मैं छठवां भी कराऊंगा? <laughs> नहीं। सातवां? <laughs> नहीं। आठवां? यस यस। चलें फिलहाल तो ये तो पूरा कर लो।
A company manufactures a product Zeta which require requirement पढ़ लिया मैंने यार, direct total direct labour cost और एफओएच कॉस्ट ध्यान से पढ़नी थी असल में, इसलिए वापस आया। पर यूनिट नहीं मांगी गई यहाँ पर, पर रिक्वायरमेंट पे जाना है, ठीक है। तो total direct labour cost, labour cost, material cost नहीं मांगी, और एफओएच की cost. A company manufactures a product Zeta which requires 3 labour hours per unit. Company produced 10,000 units. Following rates are applicable. Workers are paid wages of 30 per labor hour. इधर देखो, हमें क्या चाहिए? टोटल, उधर ही लिख लें सर, सारे उधर कर रहे हैं तो ये क्यों इधर करना। नंबर 6 जी, टोटल डायरेक्ट लेबर कॉस्ट मांगी गई है जी। अब इधर देखो, एक यूनिट पर कितने आवर्स, तो 3 आवर्स पर यूनिट। एक आवर को कितना पे कर रहे हैं आप? रुपीज 30 पर आवर। अब देखो ये ब्रैकेट मैं लगा दूं तो ये क्या चीज है? नहीं, ये क्या चीज है? ये डायरेक्ट लेबर कॉस्ट है, लेकिन पर यूनिट। ये per unit direct labour cost. बड़े हो रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता। अब आप ये क्या है? अब उसने अगर टोटल मांगा है तो पागलों की तरह पहले इसका आंसर निकालें, फिर आगे यूनिट्स लगाएं। नहीं नहीं नहीं, अब आहिस्ता आहिस्ता, ये अब सीढ़ी, अब एक सीढ़ी से अगली सीढ़ी चढ़ रहे हैं आप आहिस्ता आहिस्ता। तो कितने यूनिट्स टोटल बनाए? तो यहीं पे डायरेक्ट करोगे आप 10,000 यूनिट। ये वो फॉर्मेट है जिसपे आपका सवाल हुआ करेगा हल रूटीन में, हर सवाल इसी तरह से करेंगे आप, ठीक है ना। आपको टोटल कॉस्ट चाहिए हुआ करेगी, वह ब्रैकेट के अंदर आपने ये सिर्फ 3 लिखना है, 30 लिखना है, ये अंग्रेजियां अंग्रेजियां भी नहीं लिखनी, ठीक है ना। और इंटू 10,000, बस आंसर है, पूरे नंबर मिलेंगे। मैं फेल होने का तरीका नहीं बता रहा, पूरे नंबर मिलेंगे, ठीक है जी।
नौ लाख।
रुपीज 900, ऐसे कर लो जरा, जगह तंग है, रुपीज 900,000 और रुपीज ये,
लिखना लिखना चाहिए
हाँ लिख लें तो अच्छा है। वैसे तो सवाल देखेंगे तो उसका नज़र आ जाएगा ना, हमें सवाल की जो रिक्वायरमेंट होगी हम उसको वैसे ही टेबुलर फॉर्म के अंदर कर रहे होंगे, तो जब टेबल बनाएंगे तो ऊपर वैसे ही रुपीज़ लिखा होगा, rupees, rupees in thousand, rupees in million, वो तो करेंगे ही इंशाल्लाह। सवाल आने दें फिलहाल तो टोटल एफ ओ एच की कॉस्ट। अच्छा <clears throat> वैसे तो एफ ओ एच का चैप्टर पूरा हमने पढ़ना है, लेकिन फिर भी आपको एक मज़े की बात बताता चलूँ। हमारी फैक्ट्री में काम चल रहा है। अब फैक्ट्री में हमने कहा कि एक यूनिट बनाने पे 3 घंटे लेबर के लगते हैं। अच्छा, ये टाइम ज़ाया भी किया करेगी लेबर, और वो सारी चीज़ें आएंगी आहिस्ता आहिस्ता, तो बहुत अभी तो लंबा सफ़र पड़ा है, फिलहाल तो सब आइडियल आइडियल चल रहा है ना। हमने कहा एक यूनिट बनाने पे लेबर के 3 घंटे लगते हैं।
साथ ही उन्होंने ये भी बता, अच्छा, और उन्होंने क्या कहा कि लेबर को एक घंटे का हम पचास रुपया पे करते हैं मिसाल के तौर पे। साथ ही सवाल में लिखा हुआ था और ओवरहेड्स भी पर आवर पड़ते हैं हमें बीस रुपए के। क्या मतलब? भाई लेबर मशीनों पे काम करती होगी ना, ठीक है। अब लेबर जो काम कर रही है, मिसाल के तौर पे जैकेट बन रही है या जूता बन रहा है, तो जो लेदर आता है उसकी कटिंग हो रही है, उसकी स्टिचिंग हो रही है, अब वो सारा काम मशीनों पे हो रहा है। तो अगर एक जूता बनने में, लगने में नहीं, लगने में तो एक सेकंड लगता है, एक जूता बनने में अगर तीन घंटे बन लग रहे हैं तो फिर खामोशी के केस में क्या अज्यूम करेंगे, मशीनें भी तीन घंटे ही चली हैं, अनलेस के वो खुद कह दे कि लेबर के तीन घंटे लगते हैं जबकि मशीनें दो घंटे चलती हैं, बाकी वो हाथ से कुछ काम करता है। जब तक ऐसी कोई बात नहीं बताएगा तो खामोशी केस के अंदर नॉर्मल अजम्पशन क्या है, तीन घंटे अगर लेबर ने लगाए हैं तो फिर तीन घंटे ही मशीनें भी चली हैं, तीन घंटे ही बरकी कुमकुमे भी जले हैं। तो ओवरहेड्स में यही होता है, मशीन चल रही है, किराए वाली है तो रेंट, और अगर अपनी है तो डेप्रीसिएशन, जिस बिजली पे चल रही है उसका बिल, या फ्यूल पे चल रही है तो उसकी कॉस्ट, ठीक है। तो ये सारे ओवरहेड्स होते थे ना, तो ओवरहेड्स का रेट भी पर आवर दे सकता है। अब अगर तो वो पर आवर ओवरहेड्स के लिए मशीन के आवर्स नॉर्मली होते हैं, वो अगर अलग कर दे तो अलग लेना है, और अगर ना अलग से बताए तो नॉर्मल अजम्पशन क्या है, जो आपके भी दिल को भाती है, मेरे दिल को भी भाती है, यूँ तो छोटी है बात बकरी की है, लेकिन दिल को तो भाती है ना, तो सादा सी बात लगती है ना भाई, नहीं लगती सादा बात, नहीं भाती है आपके दिल को जी। तो मैं ये कह रहा हूं कि अगर खामोश होगा तो हम ये अज्यूम करेंगे कि तीन घंटे लेबर को लगते हैं एक यूनिट बनाने में, और ओवरहेड का रेट अलग से है तो तीन घंटे ही मशीन चलती है, ठीक है, सही है। अब यहां पर उसने क्या बोला, अच्छा बात भी यहां पर थी तभी तो, लेकिन उसने खुद बता दिया, ये ऐसे खुद लिख देगा, नहीं लिखेगा तो मैंने आपको मतलब वर्स्ट केस सिनेरियो में आपको अजम्पशन लेना सिखाई है। नॉर्मली सवाल के अंदर लिखा होता है, जैसे इधर देखो, factory overhead cost is twenty per labour hour. क्या मतलब, अगर लेबर आवर किधर गए, तीन घंटे लेबर काम करती है तो लेबर को घर ले जाने के लिए, जिससे उसने वो, अ, सब्जी फ्रूट लेके जाना है और भी बच्चों का खर्चा करना है, उसको हर घंटे का कितना पे कर रहे हैं, तीस रुपए। और जो उसको एक घंटा काम करने के तीस रुपए मिलते हैं, तो वो जिस जगह बैठ के, जिस फैक्ट्री में बैठ के, जिन मशीनों में बैठ के काम कर रहा है, उन मशीनों के ऊपर जो बिजली वगैरह का खर्चा आता है वो हर घंटे का कितना आ रहा है, बीस रुपए। ये उन्होंने खुद बता दिया कि एफ ओ एच की कॉस्ट है रुपीज ट्वेंटी। ये मैं कह रहा था अगर सिर्फ इतना लिखा हो ना तो, तो फिर नॉर्मल अजम्पशन क्या है, एक यूनिट पर तीन घंटे लगेंगे तो लेबर के तो तीन घंटे ही मशीन चलेगी। लेबर को हर घंटे के तीस रुपए दिए तो तीन घंटे के नब्बे रुपए, और मशीन तीन घंटे चली, मशीन के चलने का खर्चा हर घंटे का बीस रुपए तो साठ रुपए, तो टोटल हमें कितना पड़ गया, नब्बे और साठ डेढ़ सौ। लेकिन उसने खुद बता दिया, उसने कहा अजम्पशन ना लो, मैं बता रहा हूँ, मैंने सवाल बनाया था ना खुद, ठीक है। तो F O H cost is twenty per labour hour. अब ये सिंपल हो गया, तीन घंटे लेबर के लगते हैं, लेबर को तीस रुपए देते हैं हर घंटे का, और उन तीन घंटे में हर घंटे जो मशीन चलती है तो उसका खर्चा कितना आता है। अब उन्होंने क्या कहा, एफ ओ एच की कॉस्ट निकाल दो, तो ये देखो three hours per unit, F O H की कॉस्ट में भी लेबर आवर्स ही आए। ये डिफरेंट भी हो सकते हैं, जैसे मैंने अभी आपको बताया, वो कह सकता था कि दो घंटे मशीन चलेगी और फिर एक घंटा सिर्फ लेबर काम करती है, मशीन बंद हो जाती है, तो ऐसा हो सकता था। फिर ऐसे केस में वो यूँ कहता rupees twenty let say per machine hour, और ऊपर लिखा होता कि पर एक unit requires three labour hours and two machine hours. वो खुद बताएगा, डेटा खुद बढ़ाएगा वो, ठीक है ना। खामोश हो तो क्या अजम्पशन लेनी है हमेशा, जितने घंटे लेबर ने काम किया उतने घंटे ही मखाइन चलेगी। ओके,
अगर टू बताया होता तो इसको टू से मल्टीप्लाई करते।
yes of course, two hours कौन से वाले, वो मशीन आवर्स होते पर यूनिट, और रेट तो उसका पहले ही दिया हुआ है, नहीं बताया हुआ बल्कि बताया हुआ है उसने, उसने बताया हुआ है कि नहीं दो नहीं तीन घंटे लगते हैं, मशीन के भी तीन ही घंटे लग गए ना। फिर हर लेबर आवर के लेबर को तीस देंगे और हर उस घंटे के दौरान मशीन वगैरह का खर्चा बीस रुपए आएगा, तो वही तीन घंटे, ठीक है जी, रुपीज ट्वेंटी।
ट्वेंटी
लेकिन ये क्या आएगा, ये तो, ये तो क्या है पर यूनिट, एक यूनिट पर इतनी ओवरहेड की कॉस्ट लगेगी पर यूनिट, और हमने टोटल बनाए हैं तो क्या कॉस्ट बन गई।
ओवरहेड्स में तो इनडायरेक्ट लेबर नहीं आती, यहाँ पे तो डायरेक्ट लेबर नहीं है ये तीन।
अब बेटा लेबर तो है ही नहीं, ये तो मैं कह रहा हूँ ओवरहेड की कॉस्ट है, बिजली गैस का खर्चा, सवाल कहाँ से आया जी? ये तो मैं कह रहा हूँ कि है ही क्या चीज़, ये बिजली का बिल है, यानी बिजली एक घंटा अगर मशीन चलती है तो उस पर बीस रुपये का बिल आता है। बड़ी कैलकुलेटेड चीज़ें होती हैं हमारी, हमें पता है हमारी मशीन की इतनी कैपेसिटी है, इतने वाट्स ये खर्च होते हैं इसके ऊपर, तो एक घंटा चलेगी तो इतने रुपए बिल आएगा।
सर अगर कहते इसने फैक्ट्री ओवरहेड कॉस्ट खाली लिखा हो इज़ रुपीज़ ट्वेंटी फिर तो ये टोटल
Factory overhead cost is rupees twenty per labour hour,
ना लिखा सिर्फ रुपीज़ ट्वेंटी फिर तो ये टोटल ओवरहेड कॉस्ट बन गई।
factory overhead cost is rupees twenty,
फिर ये टोटल ओवरहेड कॉस्ट
फिर ओवर ले वो तो सवाल यार ऐसे अजम्पशन ना लो, सवाल खुद क्लियर करेगा बातों को, ठीक है ना। इससे बहुत मुश्किल मुश्किल बातें होंगी लेकिन सवाल से पता लगेगा, ठीक है। अभी नहीं, अभी ओवरहेड का चैप्टर पढ़ेंगे, अभी इसी, इसी बेसिक्स वाले सवालों के अंदर एक सवाल ऐसा आएगा जिसमें उसने यूँ लिखा होगा कि ओवरहेड्स जो हैं वो लेट्स से डेढ़ सौ परसेंट है ऑफ लेबर। क्या मतलब है इसका? मतलब अगर सौ रुपया लेबर एक यूनिट पर लगती है तो डेढ़ सौ रुपया ओवरहेड बिजली लग जाती है। तो ऐसे भी होता है, बेसिस तो किसी ओवरहेड का पूरा चैप्टर मौजूद है, उसका वेट कर लें, फिलहाल सादा बातों को सादा ही रखें, ज़्यादा सोचने की भी जरूरत नहीं है, काफ़ी मैं सोचवा रहा हूँ ऑलरेडी। दूसरे दिन आके अब आपने पार्ट टू शुरू करना होगा, हर कोई अपना अपना हिस्सा डाल ले, करो।